हाय फ्रेंड्स, best business NB channel पर मैं नितिन आप सभी का स्वागत करता हूँ। आज के वीडियो में हम बात करेंगे कि मुर्गियाँ, देसी मुर्गियाँ अंडे देना कब से शुरू करती है। हाँ दोस्तों, बहुत सारा कमेंट आ रहा था कि भैया हमारी मुर्गियाँ अंडे नहीं दे रही है, वो कब से अंडे देने लगेगी या फिर कितने दिनों के बाद मुर्गियाँ अंडे देना स्टार्ट करती है। तो इन सभी सवालों का जवाब आपको इस व्हिडीओ में मिल जाएगा, इसीलिए आप इस वीडियो को पूरा अंत तक ज़रूर देखना। अगर कोई नए मित्र पहली बार चैनल पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बाजू में दिया हुआ बेल आइकॉन भी दबा दे ताकि आने वाले सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और वीडियो पसंद आने के बाद वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। वैसे देसी मुर्गियाँ का अंडे देने का जो नेचुरल समय होता है वह पाँच माह से छः माह का होता है दोस्तों। जब भी आपकी मुर्गियाँ पाँच माह से ऊपर यानी पाँच महीने के ऊपर हो जाती है वह अंडे देना स्टार्ट कर सकती है। लेकिन ये मत समझ लेना कि सबकी सब मुर्गियाँ पाँच महीनों के बाद से अंडे देना स्टार्ट करेगी। कभी-कभी यह समय भी आगे पीछे हो सकता है। क्यों कि आपके जो देसी बर्ड्स है वह किस प्रजाति के हैं, उनको जो मिलने वाला फीड है उस पर भी अंडे देने का समय तय होता है दोस्तों। कभी-कभी आपकी मुर्गियां पाँच से छः महीने के ऊपर हो जाती है फिर भी वो अंडों पर नहीं आती। उसका कारण मैं आपको बता दूं, उसका कारण है आपका फीड। अगर आप उन्हें सही तरह से फीड नहीं देते हो या फिर उन्हें बाहर से नहीं मिलता है तो उनकी बॉडी ग्रोथ रुक जाती है। अगर बॉडी ग्रोथ रुक जाती है तो उनका वज़न भी कम होता है, क्योंकि अंडों के लिए हमें वज़न चाहिए कम से कम एक किलो चार सौ ग्राम प्लस। हाँ दोस्तों, ज़्यादातर मुर्गियाँ एक किलो चार सौ ग्राम के ऊपर वाली ही अंडे देती है, कम वेट वाली नहीं देती। कभी-कभी एक आधी मुर्गी जो होती है जो कम वेट में भी अंडे देना स्टार्ट कर देती है, बट उससे ऐसा होना मुर्गियों के लिए हानिकारक होता है। अगर आप मुर्गियों को फीड में लेयर मैश फीड देते हो चार महीने के बाद से या तीन महीने के बाद से, अगर उनका फीड जो है वह लेयर मैश स्टार्ट हो जाता है तो लेयर मैश फीड में अंडों के उत्पादन के लिए जो घटक चाहिए वो सभी तरह के होते हैं और लेयर मैश फीड ज़्यादा महंगा भी नहीं होता। बॉयलर फीड से लेयर मैश फीड कम कॉस्ट में आता है दोस्तों। ये मात्रा आपको बीस रुपये या उन्नीस रुपये के जी से मिल जाएगा। आप अगर यह मुर्गियों को देते हो तो आपके मुर्गियों का स्वास्थ्य भी ठीक रहेगा और आपकी मुर्गियाँ सही समय पर अंडों पे शुरू हो जाएगी। अगर आपके मुर्गियों ने अंडे देना स्टार्ट कर दिया है या फिर करने वाली है तो मेरे हिसाब से कोई ना कोई वैक्सीन हर महीने उनको दीजिए, उससे उनका रोग प्रतिकार शक्ति जो है सही बना रहेगा और बीमारियों का खतरा थोड़ा दूर हो जाएगा। अगर रोग प्रतिकार शक्ति है तो आपके यहाँ पे बीमारियों की आने की जो संभावना है वो बहुत कम हो जाती है।
देसी मुर्गियां साल में साधारण 90 से 140 अंडों तक देती है। यह अंडों की संख्या आपके फीड के ऊपर ही निर्भर है और आपका मैनेजमेंट। अगर आप मुर्गियों को बाहर खुले में घूमने के लिए छोड़ते हो तो आपका फीड भी बचेगा और उसको जो जो चाहिए वो बाहर से उसे मिल जाएगा। आपको फीड में ज़्यादा टेंशन लेने वाली ज़रूरत नहीं पड़ेगी अगर आपकी मुर्गियां बाहर घूमती है। अगर आप बंद कमरे में या फिर फार्म के अंदर मुर्गियों को पाल रहे हो और अंडे लेना चाहते हो तो आपको लेयर मैश फीड देना ही देना है। आपको ये हमारी वीडियो कैसी लगी कमेंट में बताएं। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करना और ज़रूरतमंद दोस्तों में से शेयर करना। आप सभी का धन्यवाद।